दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग कर रहे हैं TATA POWER के साथ में, जहां पर आज के दिन साढ़े चार प्रतिशत की शानदार तेजी आपको देखने को मिल रही है। बात करें TATA POWER की इस तेजी को लेकर तो आज के दिन TATA POWER और टाटा मोटर्स ने लेकर एक बहुत ही शानदार प्रोजेक्ट पर साइन किया है, जिसके चलते आज के दिन हमें इन शेयर्स के अंदर तेजी देखने को मिल रही है। TATA POWER की परफॉर्मेंस देखेंगे, पिछले एक महीने में TATA POWER का शेयर दस प्रतिशत से भी ज़्यादा के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुका है। और वहीं अगर हम उस न्यूज़ की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Tata Motors and Tata Power collaborate, यानी कि दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप करी है। किस चीज़ को लेकर? उत्तराखंड के अंदर जो सोलर प्रोजेक्ट होने वाला है नौ मेगावाट का, उसको लेकर ये पार्टनरशिप हमें इन दोनों के बीच में देखने को मिल रही है। चलिए इस प्रोजेक्ट की कुछ और इन्फॉर्मेशंस को यहाँ पर जानते हैं। अल्टीमेटली टाटा मोटर्स का जो उत्तराखंड है उसके अंदर एक प्लांट देखने को मिलता है, जिसमें सोलर प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाना है, यानी कि TATA POWER का फायदा यहाँ पर टाटा मोटर्स को मिल रहा है। आप देख सकते हैं Tata Power Renewable Energy Limited has signed a power purchase agreement to build a nine megawatt on campus solar project at Pantnagar factory of Tata Motors Limited. तो पटना नगर की जो फैक्ट्री है टाटा मोटर्स, वहां पर हमें ये सोलर प्रोजेक्ट देखने को मिलने वाला है। This solar project is supposed to become the biggest campus based solar facility in the state. Ultimately इसी न्यूज़ के चलते आज के दिन हमें TATA POWER के अंदर इतनी शानदार तेजी देखने को मिली है। TATA POWER के अंदर ऑलरेडी अगर आपने खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड कर सकते हैं। टू फोर्टी फाइव रुपीज़ का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, जैसे ही वो ब्रेक होगा उसके बाद में इस शेयर्स के अंदर हमें लगभग टू सिक्सटी रुपीज़ तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है IRCON International Limited. Railway sector से बेस्ट एक कंपनी IRCON, जहां पर आज के दिन आठ प्रतिशत से भी ज्यादा की तेजी आपको शेयर्स के अंदर देखने को मिल रही है। IRCON की तेजी के पीछे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हमें आते हुए देखने को मिल रही है, जहां पर RVNL, IRCON, Siemens, RITES and L and T में काफी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। अल्टीमेटली इस तेजी के पीछे की बात करें तो गवर्नमेंट ने जो रेलवे सेक्टर के लिए कैपेक्स प्लान किया है उसी के चलते हमें ये तेजी देखने को मिल रही है। Railway stock has been in the limelight over the last year with some prominent PSU players more than doubling, यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ पर पिछले एक साल में जो पीएसयू स्टॉक्स, स्टॉक्स थे रेलवे के, वो पूरी तरीके से डबल होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। उसके पीछे का रीजन है कि बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अंदर जो कैपेक्स प्लान हुआ है इंडियन रेलवेज के लिए, जो बजट था उसे ऑलमोस्ट अड़तालीस प्रतिशत तक बढ़ा दिया गया है। इस बार दो लाख इकतालीस हजार करोड़ रुपए सिर्फ इंडियन रेलवेज के लिए अलोकेट हुए हैं, यानी कि सेंक्शन हुए हैं, जिसके चलते इन शेयर्स के अंदर हमें इतनी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। Indian Railways is in the process of setting up more than three thousand kilometre of dedicated lines, यानी कि अभी जो आपको रेलवे ट्रैक्स देखने को मिलते हैं, इंडियन गवर्नमेंट इसे और बढ़ाना चाहती है। इंडियन रेलवेज इसे तीन हज़ार किलोमीटर तक और एक्सपांड करना चाहती है, जिसका benefit IRFC, IRCON International, RITES Limited, इन कंपनियों को मिलने वाला है।
इसी के चलते IRCON के अंदर आपको इतनी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है और पिछले एक महीने के अंदर शेयर सत्रह प्रतिशत से भी ज़्यादा के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुका है। तो यदि यहाँ पर आपने पोजीशंस बना रखी है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अनदर कंपनी के बारे में जिसका नाम है JFSL, Jio financial services limited की मैं बात कर रहा हूं। आज के दिन रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर से डीमर्ज होने के बाद में जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड की लिस्टिंग हमें स्टॉक मार्केट में देखने को मिलने वाली थी। आज के दिन जैसे ही मार्केट ओपन हुआ हमें इसकी लिस्टिंग देखने को मिली। शेयर्स के अंदर कंटिन्यूसली हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। लगभग पाँच प्रतिशत के लोअर सर्किट के साथ में आज के दिन JFSL ने अपनी क्लोजिंग दी है। उसके पीछे का रीजन है कि JFSL के अंदर हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। जियो फाइनेंशियल के शेयर ने पहले ही दिन निवेशकों को निराश कर दिया है। शेयर लिस्ट होते ही बम्पर बिकवाली यहां पर शुरू हो गई। इससे शेयर में पांच फीसदी का लोअर सर्किट लग गया है। इससे जियो फाइनेंशियल का शेयर पांच फीसदी यानी कि तेरह रुपये पच्चीस पैसे की गिरावट के साथ दो सौ इक्यावन रुपये पिचहत्तर पैसे पर आ गया है। इसके बावजूद यानी कि आज मार्केट क्लोज होने के बावजूद करीब चालीस लाख शेयर बिक्री के लिए रखे हुए थे। तो अभी भी हमें और गिरावट यहां पर देखने को मिल सकती है। RIL के निवेशक जिन्हें डीमर्जर के रूप में यह शेयर मिला था वे मुनाफा वसूली की कोशिश में लगे दिखे हैं, यानी कि यहां पर कंटिन्यूसली प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। साथ ही साथ ब्रोकरेज फंड हाउसेस का कहना है कि शॉर्ट टर्म में आपको यहां पर प्रॉफिट बुकिंग ही देखने को मिलने वाली है। ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म क्लासन ने रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर पर बाय की रेटिंग दी है। फर्म ने RIL के शेयर में 12 महीने का टारगेट तीन हजार साठ रुपए का दिया है। फर्म ने पहले ही कहा था कि उसका इंडिया फोकस पोर्टफोलियो JFSL में पहले 30 मिनट में ही भारित औसत मूल्य पर एग्जिट कर देगा क्योंकि वे बैंकों को पसंद करते हैं। तो अल्टीमेटली यहां पर आप देख सकते हैं कि JFSL के अंदर जितने भी बड़े ब्रोकरेज फर्म्स हैं वो कंटिन्यूसली यहां पर सेल की रेटिंग दे रहे हैं और प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं। JFSL की शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करी जाए तो यहां पर प्रमोटर्स के पास में 46% का स्टेक है, सात प्रतिशत की हिस्सेदारी LIC के पास है। वहीं bank of New York Mellon, SBI mutual fund, Euro Pacific growth और सिंगापुर सरकार में प्रत्येक के पास दो परसेंट का स्टेक हमें देखने को मिल रहा है। JFSL के शेयरों में शॉर्ट टर्म से मीडियम टर्म में दबाव ही रहने की यहां पर संभावना है, जबकि कंपनी के रिलायंस ग्रुप के होने के डिजिटल फर्स्ट अप्रोच, बढ़ती मांग और मजबूत बिजनेस मॉडल के कारण लॉन्ग टर्म आउटलुक पॉजिटिव है। सेमको सिक्योरिटीज की अपूर्वा सेठ ने कहा है कि निवेशकों को शॉर्ट से मीडियम टर्म में किसी चमत्कार की उम्मीद नहीं करना चाहिए। केवल वो निवेशक जो पांच साल से अधिक के लिए स्टॉक में बने रहना चाहते हैं वे अपनी पोजीशंस को होल्ड कर सकते हैं। अन्य निवेशक JFSL से निकलकर किसी बैंक या पूरी तरीके से जो NBFC company है उसके अंदर निवेश कर सकते हैं। तो JFSL के अंदर अगर आपने इन्वेस्ट कर रखा है तो यहां पर आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है डिक्सॉन टेक्नोलॉजी लिमिटेड। आज के दिन डिक्सॉन के अंदर तीन प्रतिशत से भी ज्यादा की तेजी हमें देखने को मिल रही है। एक शानदार प्राइस ब्रेकआउट आज के दिन हमें डिक्सॉन के अंदर देखने को मिल रहा है। काफी टाइम से शेयर हमें चार हजार आठ सौ से चार हज़ार नौ सौ रुपए के बीच में कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिल रहा था। आज के दिन शेयर्स ने चार हज़ार नौ सौ के ऊपर अपनी पॉजिटिव क्लोजिंग दी है, जिसके चलते यहाँ पर काफ़ी अच्छी बाइंग देखने को मिल रही है। अगर डिक्सॉन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिक्सॉन के अंदर हमें ऑर्डर बुक में काफ़ी अच्छी बाइंग क्वांटिटी भी आते हुए देखने को मिल रही है। लगभग सत्ताईस सौ शेयर्स यहाँ पर फ्रेश बाय पर देखने को मिल रहे हैं। तो यदि आपने डिक्सॉन के अंदर खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को कैरी करते हुए चल सकते हैं। बात कर लेते हैं लास्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है ITC लिमिटेड। आज के दिन ITC लिमिटेड के अंदर डेढ़ प्रतिशत के अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। दो जानी मानी brokerage fund houses ITC limited को लेकर काफी ज्यादा बुलिश देखने को मिल रही है, क्योंकि ITC लिमिटेड के अंदर आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में, आने वाले क्वार्टरली रिजल्ट में इनके जो प्रॉफिट मार्जिन है वो और ज़्यादा हमें इंप्रूव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। जहां पर मोतीलाल ओसवाल ने ITC के अंदर बाय की रेटिंग दी है और पाँच सौ पैंतीस रुपए के यहां पर नियर टर्म टारगेट दिए हैं। अगर शेरखान की बात करी जाए तो शेरखान ने भी ITC के अंदर बाय की रेटिंग दी है और फोर नाइंटी सिक्स, चार सौ छियानवे रुपए के टारगेट प्राइस यहां पर सेट किए हैं। तो यदि आपने भी ITC के अंदर पोजीशंस बना रखी है तो यहां पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक ट्राइडेंट और अडानी पावर से रिलेटेड जो हमारी डेडिकेटेड वीडियो है जो कि ऑलरेडी चैनल पर लाइव हो चुकी है, अगर उन वीडियो को अभी तक आपने वॉच नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी आप उन वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।